वेलकम फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel MSTUDYSTUDIO पर। आज हम इस वीडियो में एवरेज के बारे में बात करेंगे, वो भी एवरेज का पार्ट वीडियो थ्री है। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि आप अगर वीडियो के पार्ट टू और वन नहीं देखे हैं तो आप जाइए पार्ट वन और टू देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा, ठीक है। चलिए अब बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है ये, देखिए मैंने पहला क्वेश्चन लिख रखा है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि ए बी सी डी पांच क्रमागत विषम संख्याएं हो तो इनका औसत होगा। क्या कह रहा है, क्या हमें दे रखा है पहले, ए बी सी डी पांच क्रमागत विषम संख्याएं हैं। कैसी संख्याएं हैं, विषम संख्याएं हैं। तो, तो इनका औसत कितना होगा। हम आपको बता दें कि विषम संख्या में अगर किसी भी विषम संख्या, विषम संख्या मतलब ऑड नंबर में अगर हम सम संख्या का योग करेंगे तो हमारा क्या आता है, सम ही आता है। अगर विषम संख्या में हम सम संख्या का योग करेंगे, सॉरी, अगर हम विषम संख्या में सम संख्या का योग करेंगे तो हमारा विषम संख्या आएगा। किसी भी विषम संख्या में आप ले लीजिए चाहे भी, अगर हम विषम संख्या का तीन ले लें, इसमें अगर दो का ऐड करेंगे क्या आ जाएगा हमारा विषम संख्या एक पाँच आ जाएगा। अगर हम विषम संख्या एक, अ, पाँच ही ले लें, उसमें हम किसी भी सम संख्या का योग कर दें, किसी भी में चार का हम मैंने योग कर दिया तो हमारा क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। ये भी एक विषम संख्या है। अब किसी भी विषम संख्या में सम संख्या का योग करेंगे तो हमारा विषम संख्या प्राप्त हो जाएगा। ये मैंने आपको इसलिए बताया कि यहाँ पर देखिए अब जरूरत पड़ेगा। देखिए हमें क्या दे रखा है, ए बी सी डी ई पाँच क्रमागत विषम संख्याएं हैं। कैसी संख्याएं हैं, विषम संख्याएं हैं। तो अगर हम यहाँ पे अगर हम बी का वैल्यू निकालना चाहें, क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे, बी बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस टू। क्यों, क्योंकि हमारा ए कैसी संख्या है, विषम संख्या है। विषम संख्या में हम किसी भी, अ, ए हमारा सेकेंड स्थान पे है, तो हम अगर हम ए में दो जोड़ेंगे तो हमारा ए से जो प्लस में विषम संख्या है, ए के बाद जो विषम संख्या हमारा आ जाएगा वो हमारा बी के बराबर हो जाएगा। इसी कर इसी प्रकार सी में निकालेंगे, सी हमारा कैसी संख्या है, विषम संख्या है, तो हम यहाँ पे ए में चार जोड़ेंगे तो हमारा थर्ड स्थान पर जो विषम संख्या होगी वो प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार अगर हम डी में जोड़ेंगे तो D plus A plus six, और हमारा इसी प्रकार ई में क्या हो जाएगा, ई बराबर ए प्लस एट। देखिए हमारा ए बी सी, ए तो हमें पता ही है, बी सी डी ई का वैल्यू हमें पता चल गया। और हमें क्या पूछ रहा है, औसत पूछ रहा है, इन संख्याओं का औसत पूछ रहा है। तो इन विषम संख्याओं का योगफल बराबर हमारा औसत मा इन संख्याओं का योगफल बटे इन संख्याओं की संख्या में हम भाग से भाग दे देंगे तो हमारा क्या प्राप्त हो जाएगा, औसत प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए हम भाग कर देंगे यहाँ पे, औसत बराबर लिख ले पहले, औसत बराबर क्या हो जाएगा हमारा, पाँच विषम संख्या है, एक संख्या हमारा ए है, एक संख्या हमारा बी है, एक संख्या सी डी ई, और हमें बी का वैल्यू क्या पता है, पाँच plus sorry A plus two, C का वैल्यू क्या पता है, A plus four, D D का वैल्यू क्या पता है, ए प्लस सिक्स, और हमें ई का वैल्यू क्या पता है, A plus eight, A plus eight बटे इन संख्याओं की संख्या कितनी संख्याएं हैं, पांच संख्या में पहले ही बता दिया है, तो हम पाँच से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। अब इसे ऐड करके लिख लीजिए, यहाँ पे कितनी ए है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ए है तो पाँच ए हो जाएगा। और हमारा यहाँ पे संख्या जोड़ लीजिए, यहाँ पे यहाँ पे आठ, आठ दो दस, दस दस बीस हो जाएगा, बीस बटे पाँच, ठीक। उसके बाद यहाँ पे पाँच कामन ले लीजिए, ए प्लस बीस बटे पाँच, और यहाँ पे पाँच से पाँच कट गया, ए प्लस बीस बराबर क्या, औसत, क्या हमें मालूम पड़ गया है, औसत। यही हमारा राइट आंसर। देखिए सेकंड क्वेश्चन कैसे करेंगे अब। अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन ना समझ में आया हो तो आप फिर से इस वीडियो को देखिएगा पोज करके, बैक जाके, ठीक। देखिए हमारा सेकंड क्वेश्चन अब, देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये। ये हमारा क्वेश्चन जो है एसएससी 2005 में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, चार संख्याओं ए बी सी डी का औसत चालीस है, इनका औसत दे रखा चालीस, तथा चार संख्या ए बी ई एफ का औसत चालीस है, मतलब इसका भी चालीस है, इसका भी चालीस है, है तो निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। मतलब हमें चार विकल्प भी दिया हुआ है, कथन ए, कथन बी, कथन सी एंड कथन डी। कथन ए में कह रहा है कि A plus B not equal to C plus D, और सेकेंड में कह रहा है कि C plus D equal to E plus F. हमारा सी में क्या कर रहा है, E equal to sorry C equal to E तथा डी इक्वल टू एफ, और डी कह रहा है हमारा इनमें से कोई नहीं। तो इस तरह के क्वेश्चन मिलेगा तो कैसे करेंगे। देखिए हमें क्या दे रखा है, चार संख्याओं ए बी सी डी का औसत चालीस है, मतलब इनका औसत चालीस है। कितनी संख्या है, चार संख्या है, मतलब कि A plus B plus C plus D बटे चार बराबर चालीस ये दे रखा है हमें। और क्या दे रखा है, चार संख्या ये भी है हमारी, A plus B plus E plus F, इसका योग फिर क्या दे रखा है हमें, चालीस का भी दे रखा है, ये भी चार संख्या है, इसका बराबर चालीस। और यहाँ पे भी हम निकालेंगे A plus B plus C बराबर डी बराबर निकालेंगे इसका हम इसका तिर्यक गुणा करा देंगे यहाँ पे, इनके बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा। और इस तरफ भी करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, A plus B plus E plus F equal to एक सौ साठ। देखिए ये एक सौ साठ और एक सौ साठ दोनों आपस में बराबर हैं, तो हमारी ये भी संख्या आपस में बराबर हो जाएगी। कैसे, जैसे हमारा राम, राम श्याम के बराबर है और श्याम राम के बराबर है, सॉरी जैसे हमारा राम है, राम बराबर है श्याम के, श्याम बराबर है मोहन के, तो हमारा मोहन और राम बराबर हो गए। तो इसी प्रकार से देखिए A plus B plus C plus D बराबर एक सौ साठ है और A plus B plus E plus F बराबर किसके है, एक सौ साठ के। हमारा एक सौ साठ यहाँ पर भी एक सौ साठ यहाँ पे, ये दोनों आपस में बराबर क्या हो जाएगा, ये दोनों भी हमारे आपस में बराबर हो जाएंगे। तो इसी प्रकार A plus B plus C plus D बराबर A plus B plus E plus F, ये दोनों आपस में बराबर हो गए। तो यहाँ पे देखिए ए से ए कट गए, बी से बी कट गया, तो हमारा क्या बचेगा, सी प्लस डी बराबर किसके, ई प्लस एफ के। देखिए हमारा ये कौन सा विकल्प सही है, बी वाला, ऑप्शन नंबर बी। अब, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, और हम आपको बता दूं ये वीडियो मैंने, मैं जो है आज रात दस बजे शूट कर रहा हूं। तो बस आपसे इतना कहूँगा कि ये वीडियो कैसा लगता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, बस इतना ही कहूँगा। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। देखिए कुछ नहीं दिया है हमें, केवल इतना कह रहा है कि चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, बस। अब पूछ रहा है कि इनमें से सबसे, इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, बस अब कुछ नहीं दे रखा है हमें। अगर इस प्रकार का क्वेश्चन हमें मिल जाए तो कैसे करेंगे, देखिए हमें क्या कह रहा है कि चार क्रमागत सम संख्याओं का, अभी देखो मैंने आपको बताया कि सम संख्याओं का औसत दे रहा है, तो अगर हम मानेंगे, अगर हम आपको बताएं अभी, अगर हम ऑड नंबर में, अगर हम सम मतलब इवन नंबर का योग करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, इवन नंबर का ऐड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, ऑड ही आ जाएगा। अगर हम इसी प्रकार से अगर हम इवन नंबर में, चाहे जिस इवन नंबर में अगर हम इवन नंबर का ऐड करें, करेंगे तो हमारा क्या आएगा, इवन नंबर ही आएगा। और इसी प्रकार अगर हम ऑड नंबर में ऑड नंबर का ऐड करेंगे तो हमारा क्या आता है, इवन नंबर, सॉरी हाँ इवन नंबर ही आएगा। क्या आएगा? इवन नंबर आएगा। इवन में इवन का ऐड करेंगे तो इवन आएगा, ऑड में ऑड का ऐड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? इवन मतलब विषम संख्या में, सॉरी, विषम संख्या में विषम संख्या का योग करेंगे तो हमारा सम संख्या आएगा, और सम संख्या में सम संख्या का योग करेंगे तो हमारा सम संख्या आएगा, और हम विषम संख्या में सम संख्या योग करेंगे तो हमारा क्या आएगा? सम संख्या। इसी प्रकार हम यहाँ पे मान लेंगे। अब हमें सम संख्या कह रहा है, सम संख्या का औसत इतना है, चार सम संख्या सम संख्या होगा, चार सम संख्या अपने से मान लेंगे। एक को मान ले पहले, माना वे संख्या, ये संख्या है वे संख्या यक्स, पहला ये है, और सेकंड वाला कैसे मानेंगे? इसमें जैसे हमारा ये सम संख्या है, इसमें एक सम सम संख्या का, सब छोटी सम संख्या का ऐड करेंगे तो हमारा दूसरा सम संख्या मालूम पड़ जाएगा, तो एक्स प्लस टू हो जाएगा। और तीसरी सम संख्या का योग करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? एक्स प्लस फोर। इसी प्रकार कितने संख्या, चार संख्या चाहिए तो हमें एक दो तीन मालूम पड़ गया, और चौथा क्या हो जाएगा हमारा? एक्स प्लस सिक्स। देखिए मैं चार संख्या मालूम पड़ गया, ये भी मान के, ठीक। और कह रहा है कि इनका औसत क्या है? सत्ताईस है, तो औसत में दे रखा है, तो औसत बराबर सत्ताईस बराबर क्या हो जाएगा? इनका योगफल x plus x plus two x plus four plus x plus six, इनका योग बटे इनकी संख्या, चार संख्या है, चार से भाग दे देंगे। यहाँ पर सत्ताईस होके क्या हो जाएगा? एक सौ आठ, और इसका ऐड करके लिख दीजिए, ये लाइन नहीं खींचना पड़ेगा, तिर्यक गुणा करा दिए यहाँ पे चार का हम, ठीक है। इसका ऐड करिए, एक्स एक दो तीन चार, हमें बीजगणित का योग पता ही होगा कि चर का जोड़ चर में होता है और अचर का जोड़ अचर में होता है, तो एक्स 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 कितने एक्स हैं? चार एक्स हैं, और यहाँ पे संख्या है दो चार छः, कितना हो जाएगा? बारह, बारह बटे एक लिख सकते हैं या फिर ना ही लिखें तो भी बेहतर है, ठीक। और इस, इस बारह को एक तरफ करिए और एक्स वाले को एक तरफ, मतलब चर को एक तरफ अचर को एक तरफ। यहाँ पे हम क्या हो जाएगा? चार एक्स बराबर क्या हो जाएगा हमारा? छियानवे, एक सौ आठ में से बारह घटाएंगे क्या आ जाएगा हमारा? छियानवे आएगा ना। और यहाँ पे एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? चौबीस। एक्स बराबर क्या गया हमारा? चौबीस। अब इस एक्स का वैल्यू हम जो हम यहाँ पे माने हुए थे सम संख्या, इसमें रख देंगे। पहली सम संख्या हम क्या माने हैं? एक्स, एक्स बराबर हमारा चौबीस आया, चौबीस हो जाएगा। दूसरी सम संख्या क्या माने हैं हम? एक्स प्लस टू, तो हमारा चौबीस प्लस दो क्या हो जाएगा हमारा? छब्बीस। और क्या कह रहा है? तीसरी संख्या क्या माने हैं हम? एक्स प्लस फोर क्या हो जाएगा हमारा? चौबीस प्लस फोर, दो सॉरी, चौबीस प्लस चार क्या हो जाएगा हमारा? अट्ठाईस। चौथी क्या माने हैं? यक्स प्लस यक्स सिक्स क्या हो जाएगा हमारा? चौबीस प्लस सिक्स बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे? तीस। और, और क्वेश्चन पूछ रहा था, क्वेश्चन दिखा दें, ये कह रहा था कि इनमें से सबसे बड़ी, क्या कह रहा है इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? देखिए हमारा इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? एक चौबीस, एक छब्बीस, एक अट्ठाईस, एक तीस। क्या है हमारा सबसे बड़ी संख्या? तीस। ये हमारा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अब। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? यदि सोलह ए प्लस सोलह बी बराबर अड़तालीस हो तो ए तथा बी का औसत कितना होगा? ठीक, हमें क्या दे रखा है? एक समीकरण दे रखा है, उसमें से कह भी रहा है कि ए तथा बी का औसत, मतलब दो संख्या दिया हुआ है, एक संख्या मान लेते हैं ऐसे ही, ए तथा बी का औसत पूछ रहा है हमें। तो मैं इस समीकरण से पहले हम ए बी का मान निकाल लेते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ से क्या करेंगे, सोलह प्लस सोलह ए प्लस सोलह बी बराबर क्या है, अड़तालीस है। यहाँ से हम क्या करेंगे, सोलह को कॉमन ले लेते हैं। क्या करेंगे, सोलह को कॉमन ले लेंगे तो हमारा क्या मालूम पड़ जाएगा, ए प्लस बी बराबर अड़तालीस, और सोलह से डिवाइड कर देंगे क्या हो जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस, ए प्लस बी बराबर तीन। ये हमें ए प्लस बी का वैल्यू पता चल गया। अब हमें क्या पूछ रहा है यहाँ पे, ए बी, ए तथा बी का औसत। क्वेश्चन देखिए, ए तथा बी का औसत पूछ रहा है, मतलब औसत कितनी संख्या का, दो संख्या का, मतलब कि ए प्लस बी बटे दो का औसत पूछ रहा है हमें। ठीक, यही पूछ रहा है हमें। और ए प्लस बी का वैल्यू हमें क्या मालूम पड़ गया, तीन। यहाँ पे क्या आ जाएगा, तीन बटे दो, क्या आ जाएगा हमारा, यहीं औसत हो जाएगा। यही हमारा राइट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, ए बी सी की औसत आयु पच्चीस वर्ष है। और आपको बता दें ऐसे क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो जीडी के हो, चाहे एसएससी के हो, चाहे जिस तरह के एग्जाम हो। ठीक, फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं। ए बी सी की औसत आयु पच्चीस वर्ष है तथा इनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात सात है। ए की आयु कितनी है, किसकी आयु पूछ रहा है, ए की आयु पूछ रहा है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, मान के करते हैं। कैसे, जैसे यहाँ पे हम मान लेते हैं, माना, क्या माना मैंने, ए बी सी की आयु किसमें दे रखा है हमें, अनुपात में दे रखा है, तो अनुपात से हम हट के मानेंगे, अनुपात से निकाल लेंगे, मतलब क्रमागत या फिर क्रमशः जो भी कर ले, क्रमशः आयु जो है कितना है, थ्री यक्स वर्ष और बी के लिए पाँच एक्स वर्ष और सी के लिए सात एक्स वर्ष, ठीक। तब इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझिएगा क्योंकि इस तरह के ज़रूर से ज़रूर एग्जाम पूछे जाते हैं। थ्री एक्स वर्ष, पाँच एक्स वर्ष, सात एक्स वर्ष हम मान लिए हैं, ठीक है। किसकी आयु? A plus A sorry A B और सी की, और इनकी आयु का हमें औसत दे रखा है यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, three x plus five x plus seven x बटे कितनी संख्या है, तीन संख्या है, तीन से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। औसत क्या दे रखा है, पच्चीस वर्ष। यहाँ पे देखिए आयु का औसत क्या रखा है, पच्चीस वर्ष दे रखा है, तो यहाँ से इसे ऐड कर लीजिए, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह बटे पंद्रह एक्स बटे तीन बराबर पच्चीस, और तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा। एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ से पाँच से डिवाइड कर दीजिए, यहाँ पे पाँच पचास पच्चीस एक्स बराबर क्या आ जाएगा, पाँच। अब पूछ रहा है हमें किसकी आयु, ए की आयु पूछ रहा है। ए को हम क्या माने हैं, तीन एक्स, तीन ए बराबर क्या है, तीन एक्स, एक्स का वैल्यू क्या आ गया हमारा पाँच, तो हमारा तीन गुणे सॉरी पाँच, यहाँ पे पाँच, ठीक, और तीन पच्चे पंद्रह, ये हमारा किसकी आयु आ गया, ए की। अगर हमें बी की आयु पूछता तो हमें पाँच, पाँच एक्स मालूम पड़ जाता, और पाँच गुणे पाँच बराबर पच्चीस वर्ष। अगर सी की आयु पूछता तो यहाँ पे सात गुणे पाँच बराबर सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस वर्ष, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.